नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्ज़ाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। अगर आप Hp police constable के Written Exam की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो अब Hp police constable का Written Exam फिर से होने वाला है, उस एग्ज़ाम में आपको Level Increase होगा वो कितना देखने को मिलेगा और एग्ज़ाम कौन करवाएगा, हमीरपुर बोर्ड करवाएगा या पुलिस डिपार्टमेंट करवाएगा, ये भी काफ़ी बड़ा सवाल है। दूसरी मैं आपको ये बात बताऊंगा कि आप तैयारी कैसे करेंगे कम समय में और एग्ज़ाम कब तक होगा। इन सभी सवालों के जवाब आज आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूं एग्ज़ाम कौन करवाएगा, तो इस बारे में यहाँ पर अभी तक ये पूरा क्लियर नहीं हो पाया है कि एग्ज़ाम कौन करवाएगा, लेकिन 90% यही चांस है कि जो एग्ज़ाम है वो पुलिस डिपार्टमेंट ही करवाएगा, क्योंकि अगर हमीरपुर बोर्ड के द्वारा एग्ज़ाम करवाया जाता है तो इसमें आपको पैटर्न में बदलाव देखने को मिलेगा, मतलब सिलेबस यहाँ चेंज नहीं होगा, बस जो क्वेश्चन की संख्या है वो आपको यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेगी। और यही बात इस न्यूज़ में भी ये कही गई है कि हाई कोर्ट ने पुलिस भर्ती पेपर लीक से संबंधित याचिकाओं को खारिज कर दिया है। पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी प्रेस विज्ञप्ति में अधिवक्ता विनय शर्मा ने उच्च न्यायालय हिमाचल प्रदेश के समक्ष यह याचिका दायर की थी। इसमें एक उन्होंने हिमाचल प्रदेश पुलिस में आरक्षियों की भर्ती मामले को केंद्र अन्वेषण ब्यूरो मतलब सीबीआई को सौंपने की प्रार्थना की थी। दूसरी, उन्होंने अदालत से ये अनुरोध किया था कि जो पुलिस आरक्षियों के पद के लिए लिखित परीक्षा नए सिरे से हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से आयोजित की जाए, लेकिन ये बात खारिज कर दी गई है। इसका मतलब यहाँ पर अब जो आपका एग्ज़ाम होगा 90% चांस यही है कि पुलिस डिपार्टमेंट के द्वारा ही आपका एग्ज़ाम करवाया जाएगा। लेकिन इन फ्यूचर जब कभी पुलिस कांस्टेबल की भर्ती भविष्य में हमें देखने को मिलेगी तो हो सकता है कि हमीरपुर बोर्ड या फिर जो अन्य परीक्षाएं करवाता है, जो भी अन्य बोर्ड है हिमाचल प्रदेश में, वो यहाँ पर एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएंगे पुलिस कांस्टेबल का। दूसरी बात, यहाँ पर यह बात कही गई है बच्चों के द्वारा कि एग्ज़ाम का Level कितना Increase होगा। बहुत से बच्चे इसमें भी स्ट्रेस में आ चुके हैं कि एग्ज़ाम का Level बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। देखिए, इन जो एग्ज़ाम है उसका Level बढ़ेगा, घटेगा नहीं, लेकिन इतना नहीं बढ़ेगा जितना आप सोच रहे हो। मैं आपको बता देता हूँ आपने किन टॉपिक में थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, एग्ज़ाम का Level सिर्फ दो टॉपिक में ही आपको देखने को मिलेगा, वो होगा मैथ और रीजनिंग। क्योंकि आप भी जानते हो इस बार जो मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन थे वो काफ़ी ईजी आए हुए थे, इतने आसान 2019 में भी नहीं आए थे। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि मैथ और रीजनिंग में Level Increase होता है, लेकिन सभी क्वेश्चन में जो Level होता है वो इंक्रीज़ नहीं होता है। कुछ एक क्वेश्चन हाई लेवल के पूछे जाएंगे, बाकी Level आपका सेम रहेगा। तो ज़्यादा आपने स्ट्रेस नहीं लेना है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है कि एग्ज़ाम का Level बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं होगा।
कुछ एक चीज़ें हैं जिनमें बदलाव नहीं होगा, जैसे इंग्लिश ग्रामर जिस लेवल का था वो अच्छा लेवल था, पुलिस कांस्टेबल के लिए सफिशिएंट था। हिंदी ग्रामर की बात की जाए वो भी काफ़ी अच्छे लेवल का था। अगर बात की जाए जीके की तो जीके उसी लेवल का पूछा जाता है Hp police constable में। आपको इंक्रीज जो देखने को मिलेगा वो सिर्फ मैथ और रीजनिंग के कुछ एक सवालों में आपको देखने को मिलेगा। पूरा सिलेबस यहाँ पर जो भी आपके मैथ और रीजनिंग का आप मानकर चल रहे हो कि सारे क्वेश्चन ही हाई लेवल के आएंगे, तो ऐसा नहीं होता है। उनमें से तीन से चार क्वेश्चन आपको हाई लेवल के देखने को मिल सकते हैं। बाकी जो ये सोच रहे हैं कि लेवल इंक्रीज नहीं होगा तो ये गलत सोच रहे हैं। हल्का सा लेवल इंक्रीज होगा, जो मैं बता चुका हूँ। रीजनिंग और मैथ के कुछ एक क्वेश्चन थोड़े से हाई लेवल के आ सकते हैं, बाकी पैटर्न आपका सेम रहेगा। और जीके हो सकता है कि उतना डीपली वैसे नहीं पूछा जाता, तो हल्का सा जीके भी आपने थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है जीके पर। बाकी बात करते हैं तैयारी कैसे करें। बहुत से बच्चों के दिमाग में ये सवाल है कि अगर आप कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं करना चाहते हो, उसके बावजूद आप अपनी तैयारी अच्छी करना चाहते हो, तो बिना एक रुपया खर्चे भी आप काफ़ी अच्छी तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो। उसके लिए मैंने आपको बता दिया है कि मैथ और रीजनिंग की प्लेलिस्ट आप मेरी देख सकते हो, लिंक आपको आई बटन पर दिख रहा होगा। ये मैथ और रीजनिंग की प्लेलिस्ट मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। साथ ही साथ मैंने इंग्लिश और हिंदी ग्रामर की प्लेलिस्ट भी प्रोवाइड करवाई है। आपने वो वीडियो ढूंढनी है जिसमें मैंने ये कहा है कि हिंदी और ग्रामर, जो इंग्लिश ग्रामर होता है वो कहाँ से तैयार करें Hp police constable के लिए, क्योंकि उसमें आपको बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है। तो तैयारी की बात हो चुकी है, अब बात करेंगे एग्ज़ाम कब तक होगा। एग्ज़ाम ये कहा गया है कि जून मंथ में होगा, लेकिन अभी तक कोई भी ऐसा फैसला यहाँ पर साफ नहीं दिखाई दिया है कि जून में ही होगा। हो सकता है 20 जून के बाद हो या फिर हो सकता है जुलाई तक आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे, लेकिन जुलाई से आगे की डेट आपको नहीं मिलेगी, जुलाई से पहले आपका एग्ज़ाम होगा। जून में चांसेस काफ़ी कम लग रहे हैं, लेकिन 90% आपने यही मानकर चलना है कि जून में ही एग्ज़ाम होंगे, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं मानकर चलोगे तो आप अपनी जो तैयारी में है वो थोड़ी सी ढील देने लग जाते हो, जिस वजह से आपको आगे काफ़ी समस्याएं देखने को मिलती है। क्योंकि आप अपनी तैयारी में ढील दे देते हो तो आप उतना तैयार अपने आप को नहीं कर पाते हो एग्ज़ाम के लिए। तो आपने ऐसा नहीं करना है, जो आपको समय मिल रहा है उसका आपने यूटिलाइज़ करना है। लेकिन एग्ज़ाम आपका 20 जून के बाद हो सकता है, लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि जून में ही होगा। तो जैसे ही कोई ऑफिशियली अपडेट आता है मैं आपको बता दूंगा। बाकी आपको इस चीज़ पर खुशी होनी चाहिए जी, क्योंकि जितना आपका एग्ज़ाम डिले होगा उतनी आपकी तैयारी अच्छी होगी। आपने अपने हर एक टॉपिक क्लियर करने हैं जो आपसे पिछली बार छूट गए थे, तो आपके पास समय है और आपके पास दूसरा मौका भी है, तो इसका आपने सही उपयोग करना है। बाकी मैं आपको बता चुका हूँ, एग्ज़ाम जो है एचपी का जो पुलिस डिपार्टमेंट का जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है वही इस बार एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगा, क्योंकि इसके चांस बहुत कम है कि हमीरपुर बोर्ड एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगा। ऐसा इस बार काफ़ी मुश्किल ही होगा, काफ़ी मुश्किल ऐसा होगा कि हमीरपुर बोर्ड एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगा। तो इसका मतलब आपने यही मानकर चलना है पुलिस डिपार्टमेंट ही एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगा। दूसरा मैंने आपको ये बताया कि Exam का Level कितना Increase होगा, तो उतने आपने स्ट्रेस नहीं लेनी है, उतना आपने डिप्रेशन में नहीं जाना है कि बहुत ज़्यादा हाई आएगा। आपने तैयारी बिल्कुल सेम लेवल की करनी है, बस कुछ एक क्वेश्चन आपसे डीपली हो सकता है पूछा जाए। बाकी जैसे ही कोई ऑफिशियली अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा, तो जुड़े रहना है आपने एग्ज़ाम वॉरियर से। नोटिफिकेशन बेल को आपने ऑन ज़रूर कर लेना है ताकि जब भी मैं कोई अपडेट की वीडियो आपको दूं तो वो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।